बॉलिवूड इंडस्ट्री की एक ऐसी दिग्ग जदाकारा है जिने हिंद सिनेवा की एवर ग्रीन आक्ट्रस भी कहा जाता है और आज भी वो खुब सूर्थी में तमाम यंग आक्ट्रस को टक कर देती हैं हालांकि इस अभी नेत्री की परसनल लाइफ काफी विवादत रही और उनके कई को स्टार्स के साथ अफैर भी रहे और बाहत में इस आक्ट्रस ने शादी भी की लेकिन इनकी ये शादी साल भर भी नहीं टिक पाई तीन महीने में ही पती से आक्ट्रस को बौरियत होने लगी थी जिसके बाद हस्बन डिप्रेशन में चले गए और फिर खुद ही उन्होंने अपनी सासों की डूर तोड़ दी जी हाँ ये दिगजदकारा कोई और नहीं बलकि रेखा है रेखा ने यूँ तो तमाम फिल्मों में अपनी शांदार आक्ट्रिंग का लोहा मनवाया लेकिन अगर बात उनकी निजी लाइफ की की जाए तो ये आपको काफी उतल पुतल से भरी नजर आएगी यासिर उस्मान ने अपनी किताब रेखा दा अंटोल्ड स्टोरी में अक्रिस की जिंदगी के कई खुलासे किये हैं किताब में उन्होंने बताया कि आखर रेखा की शादी क्यों नहीं चली थी और उनके पती मुकेश ने आखर सुस्साइड क्यों किया था किताब में लिखा गया है कि दिल्ली के बिजनिसमैन मुकेश अगरवाल की कमपनी हाट लाइन किचन का सामान बनाती थी मुकेश अक्सर अपनी पांटियों में फिलमी हस्तियों को बुलाया करते थे वहीं रेखा और मुकेश के कामन दोस्त बीमा रमानी थी और रेखा अपनी फ्रेंड बीमा रमानी से मिलने जाया करती थी अब इसी दोरान उनकी मुकेश से हुई और फिर दोनों की बाते शुरू हो गई और मुकेश रेखा पर अपना दिल हार बैठे चार मार्च 1990 की दुपहर को मुकेश ने रेखा के गर पहुँच कर उन्हें शादी के लिए प्रपोस किया था अप्रेस पहले तो ये सुन कर काफी हैरान हो गई थी लेकिन फिर उन्होंने मुकेश के साथ शादी के लिए अपनी हामी भर दी अब इसके बाद 30 साल की रेखा और 37 साल के मुकेश ने उसी रात 10 बच के 30 मिनट पर मुक्तेश वर देवाले मंदर में जाकर शादी कर ली थी रेखा बॉलिवूड आक्रस थी और ऐसे में काम की वज़ा से वो अक्सर मुंबई में ही रहा करती थी वही उनके पती मुकेश अपने बिजनिस के चलते दिल्ली में रहते थी हालंकि रेखा अपने पती मुकेश से मिलने दिल्ली आती जाती रहती थी वही अब मुकेश की फिल्मी कलाकारों से मिलने की चाहत बढ़ती ही जा रही थी और इससे रेखा को भी काफी परिशानी होने लगी थी जिसके चलते उन्होंने अपने पती मुकेश से दूरी बनानी शुरू कर दी थी वहीं कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मुकेश अपनी पतनी रेखा के साथ शादी के बाद फिल्मों में काम करना नहीं पसंद करते थे वो चाहते थे कि रेखा उनके बिजनिस में उनकी मदद करे लेकिन रेखा को तो कुछ और ही मनसूर था जिहां रेखा को अपना फिल्मी करियर बेहदी प्यारा था और वहीं शादी के बाद मुकेश का बिसनिस नुकसान में जाने लगा और धीरे धीरे वो परिशान रहने लगे अब इस दौरान मुकेश और रेखा में काफी जगड़े और बहस भी होने लगी थी दोनों की शादी को एक साल भी नहीं हुआ था और उनकी शादी शुदा जिन्दगी में तनाव बस बढ़ता ही जा रहा था रेखा इतनी परिशान हो गई थी कि उन्होंने मुकेश से तलाक लेने की ठान ली थी और इसके लिए उन्होंने अर्जी भी लगा दी थी हाला की शादी के 11 महीने बाद ही मुकेश अगरवाल ने अपनी जीवन लीला खुद अपने हातों से खत्म कर ली जी हाँ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो रेखा से मनमुटाव और बिजनिस में हुए घाटे ने मुकेश को डिप्रेशन में शिकार डाल दिया था जिसके बाद मीडिया रिपोर्ट्स में आया कि मुकेश ने रेखा के दुपटे से ही फासी लगा ली थी वहीं पती की मौत के बाद रेखा ने दूसरी शादी नहीं की और वो आज तक एक सिंगल की तरहा जंदगी गुजार रही है वेल ये तो था आज का बॉलिवूड का किसा बॉलिवूड इंडस्ट्री से जुड़े और भी इंट्रेस्टिंग किसे और कहानिया जानने के लिए स्टे ट्यून टू माया पुरिकर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूले